नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Pulkit mohan singla, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज हम इस विषय में बात करेंगे कि अगर आप अपने पेट को या अपने जानवर को बहुत ज़्यादा प्यार देते हो तो क्या वो मरने के बाद भी आपसे जुड़ा रहता है। दोस्तों, बहुत सारे लोग पेट्स रखते हैं, बहुत सारे लोग पेट लवर हैं, बहुत लोग ऐसे भी हैं जो पेट घर में नहीं पालते पर जो स्ट्रे डॉग्स होते हैं या स्ट्रे कैट्स होती हैं या कोई भी एनिमल होता है जो सड़क पे होता है उसकी केयर करते हैं। खासकर कोई उनके घर के बाहर रेगुलरली आता है तो उसका ध्यान करते हैं। तो होता क्या है कि कई दफ़ा जब आप बहुत इमोशनली अटैच हो जाते हो अपने पेट के साथ, अपने एनिमल के साथ, क्योंकि at the end of the day आप भी एक आत्मा हो, वो भी एक आत्मा है, और सिर्फ हमारे अंदर जो फ़र्क है वो शरीर का है। अब वो जानवर के शरीर में उसकी आत्मा कैद है, आपकी इंसान के शरीर में कैद है, पर जो मिलन है वो आत्मा से आत्मा का है, जो प्यार है आत्मा से आत्मा का है, जिसकी वजह से जो बॉन्ड होता है कभी-कभी इतना डीप हो जाता है कि वो मरने के बाद भी बॉन्ड बना रहता है। ऐसे में होता क्या है कि जब वो पेट की अगर डेथ हो जाती है, चाहे वो डेथ आकस्मिक हो, बीमारी से हो, अकाल मृत्यु हो, या उसका टाइम पूरा भी क्यों ना हो गया हो, तो भी ऐसी स्पिरिट्स आगे नहीं जाती, बल्कि अपने उस मालिक से, अपने उस ओनर से, अपने उस अटैचमेंट को बनाए रखती हैं। और इसका सबसे बड़ा सबूत इस बात से देखने को मिलता है कि उस पेट के चले जाने के बाद, उस डॉग के चले जाने के बाद भी, फॉर एग्जांपल किसी के पास डॉग है तो उसके डॉग के मर जाने के बाद भी वो डॉग की अनुभूति होगी। अगर मैं बात करूँ अपने पेट्स की, मेरे पास दो डॉग्स थे और इस इन दो डॉग्स से पहले भी मेरे पास डॉग रहे हैं, स्ट्रे डॉग्स भी रहे हैं, पर ये दो डॉग्स मैंने पर्टिकुलरली पाले थे, दोनों लैब्रा थे। एंड इन दोनों की डेथ के बाद भी मुझे इनकी अनुभूति होती थी, ये मुझे दिखाई देते थे और आज भी दिखाई देते हैं, आज भी मुझे ये इनका एहसास होता है। And they are always there providing me love, वो हमेशा प्यार देते हैं, कंफर्ट देते हैं। मुझे वही अनुभूति फील होती है जब वो थे तो होती थी, वैसी ही अभी भी होती है। एंड क्योंकि I am psychic तो मुझे इजीली ये पता लग जाता है कि ये अभी कहाँ है, क्या कर रहे हैं, किस तरीके से मेरे साथ हैं। बट अगर जो नॉर्मल इंसान भी, अगर मैं किसी लेमन की बात करूँ जो इस फील्ड में नहीं है, उनका भी अगर बहुत गहरा प्यार है अपने पेट के साथ, तो वो पेट मरने के बाद भी पूरा संभव है कि उनके साथ रहेंगे और कहीं ना कहीं उनको उनकी होने का आभास होगा, अनुभूति होगी। तो ऐसे में पेट अपने मालिक को नहीं छोड़ के जाता। फॉर एग्जांपल, अगर आपका कोई पेट आपको बहुत गार्ड करता है, आपकी प्रोटेक्शन करता है, आपके प्रति प्रोटेक्टिव है, ऑब्सेसिव है, बहुत सारे डॉग्स ऐसे होते हैं जो बहुत ज़्यादा ऑब्सेसिव हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा पोजेसिव हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा केयरिंग होते हैं अपने मालिक के प्रति, तो उनको नहीं छोड़ते एक मिनट भी। तो मरने के बाद भी वो ऐसा ही करते हैं और उनके चाहे आप सामने नहीं देख रहे हो या देख पा रहे हो, बट स्टिल आपको आभास होता रहेगा, फील होता रहेगा कि वो आपके साथ हैं।
सपोज़ आप कुछ खाने की चीज़ लेके निकल रहे हो अपनी किचन में से एंड जब वो पेट जीवित था तो आप अक्सर उस खाने की प्लेट में से उसे कुछ दिया करते थे। तो होता क्या है, होगा क्या कि अपने आप ऑटोमेटिकली वो चीज़ खाने की आपकी प्लेट से नीचे गिर जाएगी और आपको बाकायदा आभास होगा कि वो आपके पेट खाना चाहता है और वो मांग रहा है। ये आभास मेरे साथ बहुत दफ़ा हुआ है। अक्सर जो मैं अपने जो है कालू को चीज़ें खिलाता था, वो अक्सर जब उसके चले जाने के बाद जब भी मैं अगर प्लेट में कोई भी खाने की चीज़ डालता था तो अक्सर वो उसमें से कोई छोटा सा टुकड़ा ज़रूर गिर जाता था, उसी तरीके से जैसे मैं पहले उसको दिया करता था खाने के लिए। एंड यहाँ तक कि ड्रीम्स में भी पेट्स आपको दिखाई देंगे। मुझे मेरे पेट्स रेगुलरली ड्रीम्स में दिखाई देते हैं, कम्युनिकेट करते हैं, मुझे बताते हैं। और यहाँ तक कि पेट्स जो होते हैं नेगेटिविटी के बारे में भी आपको संकेत देते हैं। वो भले ही वर्बली आपसे कम्युनिकेट नहीं कर सकते, बट स्टिल वो आपको किसी ना किसी सिंबॉलिक वे में, किसी ना किसी वॉइसलेस पिक्चर वे में, मतलब बिना आवाज़ की कोई फिल्म दिखाना, इस तरीके से खाली एक्शंस के माध्यम से आपको कम्युनिकेट करके भी दिखाते हैं थ्रू ड्रीम्स के आपकी ज़िंदगी में क्या होने वाला है, क्या अगर कोई पैरानॉर्मल एनर्जी आपके घर में है या आपके वर्क प्लेस पे है या आपके साथ लगी हुई है तो क्या वो किस तरह इफेक्ट कर रही है। और मैक्सिमम टाइम देखा गया है कि जो पेट्स अपने ऊपर आपकी आफत ले लेते हैं, आपके ऊपर कोई संकट आया है, प्रॉब्लम आई है और उसको अपने ऊपर लेके अपनी जान गंवा देते हैं आपके लिए, इतना बड़ा बलिदान कर जाते हैं, वो अक्सर आपके साथ मरने के बाद भी रहते हैं, आपका ध्यान रखते हैं, आपका बचाव करते हैं और अक्सर वो उस नेगेटिविटीज़ के साथ भी दिखते हैं, उन नेगेटिव एनर्जीज़ के साथ भी नज़र आते हैं जो उनको लेकर गई हैं। कई दफ़ा ऐसे पेट्स ट्रॉमेटाइज्ड भी होते हैं मरने के बाद, क्योंकि जो नेगेटिव एनर्जी उनको मार के ले गई होती है वो मरने के बाद भी उन्हें सता रही होती है, क्योंकि ये जो नेगेटिव एनर्जीज़ होती हैं वो इंजॉय करती हैं पेन देना, एंड वो पेन चाहे वो किसी इंसान को दें या किसी जानवर को दें, एंड मोस्ट प्रोबेबली जानवर क्योंकि इनोसेंट होते हैं तो इनको पेन देने में उनको ज़्यादा सेटिस्फेक्शन मिलती है। तो अक्सर आपको देखने को मिलेगा अगर आपका पेट किसी नेगेटिव एनर्जी द्वारा, किसी पैरानॉर्मल फोर्स द्वारा मारा गया है, अचानक उसकी डेथ हुई है, तो आपको सपने में वो दिखेगा कि वो तड़प रहा है, परेशान है, रो रहा है, कोई उसको मार रहा है, कोई उसे तंग कर रहा है। इस तरीके के दृश्य भी आपको दिखेंगे। अगर ऐसा होता है तो आप अपने पेट के लिए हमारी धुनी जलाइए और उसकी आत्मा की शांति की कामना कीजिए। उसमें आप super gold dhuni जला सकते हैं, रेगुलर धुनी मंगा के हमारी वो जला सकते हैं और यही प्रार्थना कीजिए कि आपके पेट की आत्मा को शांति मिले।
अगर वो पेट है, इसका मतलब ये नहीं कि हम उसकी आत्मा की शांति की कामना नहीं कर सकते या हम उसके लिए कुछ कर नहीं सकते। It is really important कि हम उसको पैरानॉर्मल वर्ल्ड में फैसिलिटेट करें, उसकी आत्मा को शांति पहुंचाएँ, खासकर अगर उसकी सोल एक्टिव है और अभी भी हमारी मदद करने का प्रयास कर रही है, हमें प्रोटेक्ट करने का प्रयास कर रही है, खुद को प्रॉब्लम में डाल के। तो उसके लिए आप भले ही हमारे रेगुलर धुनी मंगवा लीजिए, इनकेस आपको लगता है कि ह्यूमन बीइंग के कंपैरिजन में एक एनिमल के लिए ज़्यादा करना, तो अगर आप उस चीज़ को देखते हुए आप सबसे सस्ती जो धुनी है रेगुलर वाली, वो चाहे मंगा लीजिए, पर अपने पेट की शांति के लिए धुनी घर में ज़रूर जलाइए, उसका नाम लेके के और बाकायदा विजुलाइज़ करके उसकी फेस को, पेट को, चाहे वो कैट थी, चाहे वो डॉग था, चाहे वो कोई बर्ड था, कि उसकी सोल को शांति मिले। एंड आप इस बात को लिख के ले लो, आपको ड्रीम्स में वो ज़रूर दिखाई देगा और बहुत बेटर कंडीशन में दिखाई देगा। अगर अभी कंडीशन में ख़राब दिखाई देता है तो काफ़ी बेटर कंडीशन में दिखाई देगा। उसके पास इतनी शील्ड आने लगेगी कि वो आपके प्रति भी प्रोटेक्टिव और हो जाएगा और ख़ुद भी उसकी सोल को पावर मिलेगी। और अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो सुपर स्पेशल एक्स्ट्रा या super gold dhuni सबसे बेस्ट है, उसके लिए जलाइए उसकी सोल की शांति के लिए, ताकि उसको पावर्स मिलें, उसको शक्ति मिले पैरानॉर्मल वर्ल्ड में भी। तो पेट्स की सोल अक्सर अपने मालिकों को ये कह लो कि एक प्रोटेक्टिव तौर पे उनके साथ रहती है, उनको हॉन्ट नहीं करती, पर कि उनको बचाती है, उनका ध्यान करती है, उनका गार्ड करती है, उसी तरीके से जैसा वो पहले करते थे। यहाँ तक कि वो उसी लाइफ को जीने का प्रयास करते हैं जैसा कि अक्सर ह्यूमन स्पिरिट्स करती हैं, उसी चीज़ों को दोहराते हैं। आप किसी पर्टिकुलर जगह पे पेट को बिठाते थे तो मरने के बाद भी वो वहीं बैठेगा, आपको आभास भी उसके बैठने का वहीं होगा। सपोज़ आप किसी पेट को बांध के रखते थे कहीं पे, तो मरने के बाद भी आपको वहीं पे वो ऐसा आभास होगा कि वहीं पे बंधा हुआ है। आपको उसकी स्मेल तक आएगी, उसके जाने के बावजूद भी जैसी स्मेल, जैसी गंध उस पेट की थी वो भी आपको आएगी। यहाँ तक कि आपको फील होगा कि समथिंग is there, वो कोई ना कोई चीज़ है जो अभी भी आपको जोड़े हुए। आप उस पेट को नहीं भूल पाते हो, घूम फिर के वो आपके माइंड में आ ही जाता है और ड्रीम्स में अक्सर वो आ ही जाता है, खासकर अगर जब आप उसको भूलने का प्रयास करते हो या मूव ऑन करने का प्रयास करते हो, तो it shows कि वो अभी भी है, आपके साथ है। तो ये हमारा फ़र्ज़ बनता है, जब हमने पूरी ज़िंदगी उसको पाल पोस के बड़ा किया है, खिलाया पिलाया है और वो हमें छोड़ के चला गया है, तो अब हम उसके लिए धुनी करें, उसकी आत्मा की शांति के लिए धुनी करें, ताकि उसको मुक्ति मिले, उस दर्द से, उस पीड़ा से वो आज़ाद हो सके। तो आप अपने पेट्स के लिए ज़रूर ऐसा कीजिए। और अक्सर पेट्स अटैचमेंट अपने मालिकों से कर लेते हैं, उनके बगैर नहीं रह पाते।
और क्योंकि उनका जो लव होता है वो सेल्फलेस होता है, वो ह्यूमंस की तरह बनावटी नहीं होता। जो इंसान है वो धोखेबाज होते हैं, वो झूठ बोलते हैं, अपनी सहूलियत के हिसाब से प्यार करते हैं। पर जो जानवर होता है ना, वो आपको सिर्फ प्यार करता है। वो ये नहीं देखता कि आप मोटे हो, पतले हो, कुरूप हो, लालची हो, मतलबी हो, कैसे पैसे कमाते हो, क्या करते हो, क्या नहीं करते हो, कुछ नहीं देखता, वो सिर्फ प्यार देखता है और आपको अनकंडीशनली प्यार देता है। तो यही एक खासियत होती है कि उनकी आत्मा इतनी प्योर होती है, इतनी पवित्र होती है कि वो मरने के बाद भी हमारा ध्यान रखते हैं। जो इंसान होते हैं ना, मरने के बाद और लालची हो जाते हैं, स्पिरिट्स गंदी हो जाती हैं, कमीनेपन पे उतर आती हैं शरीर के लिए, खाने के लिए। पर पेट्स कभी भी ऐसा नहीं करते, मरने के बाद भी अपनी लॉयल्टी बनाए रखते हैं, अनकंडीशनल लव को बनाए रखते हैं और हमें बचाते हैं, हमारा सेफ गार्ड करते रहते हैं। तो हमारा भी फ़र्ज़ बनता है कि हम उनके लिए कुछ करें। तो रेगुलरली उनके लिए आप धुनी जलाइए मेरी, चाहे रेगुलर धुनी जलाइए और घर में, ताकि उनकी आत्मा को शांति मिले। और प्रार्थना कीजिए उनकी आत्मा की शांति की धुनी जलाते वक्त। और उनके लिए आप उनके निमित्त दान भी कर सकते हैं। जैसे आपके पास कोई पेट था तो उसी के निमित्त आप बाहर पेट्स को कोई बिस्किट्स वगैरह डाल दो प्रार्थना करते हुए कि मेरे उस पेट की सोल को शांति मिले। तो कहीं ना कहीं आप उसमें फ़र्क देखेंगे, एक बेटरमेंट देखेंगे उसकी सोल की कंडीशन में। और बाकी जब धुनी रेगुलरली जलेगी उस पेट के लिए, उसकी आत्मा की शांति के लिए, तो डेफिनेटली उसकी सोल को बहुत रिलीफ मिलेगा। आत्मा तो आत्मा है, चाहे कुत्ते के शरीर में थी चाहे इंसान के में, शांति हर एक को चाहिए। तो I hope आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी और जिनका भी सवाल था उन्हें जवाब मिल गया होगा। तो इसी तरह सुनते रहिए, प्यार देते रहिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। आप धुनी मंगा सकते हैं रेगुलर वाली और अफोर्ड कर सकते हैं तो super gold भी। आपको simply mobile number eight one three zero double three one double zero seven पे संपर्क करना होगा। नंबर दोबारा बोल रहा हूँ, eight one three zero double three one double zero seven. Description में आपको डिटेल्स मिल जाएंगी। मैं हूँ आपका दोस्त Pulkit mohan singla.